Hello everyone, so welcome back to Theta Gainers again. और आज के वीडियो में मैं आपको वो स्ट्रेटजी एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ कि जो कि beginner लोग मोस्टली यूज कर सकते हैं और या फिर वो लोग जिनको कभी भी रिस्क अनडिफाइंड स्ट्रेटजी यूज करना पसंद ना हो। और ये वो स्ट्रेटजी भी है जो आप वॉलेटाइल मार्केट में ज़्यादा यूज कर सकते हैं, जहाँ पे गैप्स का डर बहुत ज़्यादा होता है, गैप अप्स गैप डाउन्स का डर वहाँ पे बहुत ज़्यादा होता है। उस जगह पे आप इस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल आराम से कर सकते हो और इसका एडजस्टमेंट और इसमें जो कभी गलती से लॉस भी हो गया वो उन दोनों को रिकवर करना आसान होता है और इस स्ट्रेटजी को आप ईजिली मैनेज कर सकते हो near the expiry and even if you are doing it before three four days before the expiry. Okay, तो अभी हम इसकी बात करेंगे। और जो लोग भी अभी channel पे नए हों, Theta Gainers का channel आप पहली बार देख रहे हो, वीडियो पहली बार देख रहे हो, तो आप Theta Gainers को YouTube पे subscribe कर सकते हैं। और thank you guys, ये मेरा इंट्राडे का वीडियो था, इसमें टू लैक्स व्यूज हो गए हैं अभी भी। और जो हमारी सीरीज थी ऑप्शन सेलिंग की पुरानी वाली मास्टर क्लास, वो बहुत सक्सेसफुल थी। तो जो लोग अभी नए हैं वो लोग इस सीरीज को पहले देखें और मैं इसी की नई सीरीज जो थोड़ी एडवांस और बेसिक बिगनर्स के लिए है वो मैं बना रहा हूँ। उसका चैप्टर वन ये है, चैप्टर टू में भी कल या परसों आपको मिल जाएगा। ओके, तो आप उसको देख सकते हैं। <laughs> और जो लोग भी टेलीग्राम पे Theta Gainers को subscribe नहीं कर रखा है या फिर आपने channel ज्वाइन नहीं कर रखा है, आप टेलीग्राम पे जाएं और Theta Gainers सर्च करें और उसको ज्वाइन करें। वहाँ पे मैं मोस्टली जो भी ट्रेड्स होती हैं मैं सारी शेयर करता हूँ। देखो कल मैंने एक इंट्राडे ट्रेड ली थी, वो भी शेयर की थी। और मैं जो भी वीकली स्ट्रेटजी बनाता हूँ सब कुछ वहाँ पे शेयर करता हूँ टिक टू टिक बेसिस। तो आप अगर लाइव मार्केट में फॉलो करना चाहते हो सारी ट्रेड्स वीकली और मंथली, मोस्टली पोजीशन करता हूँ मैं, बट समटाइम्स अगर इंट्राडे की तो वो भी शेयर कर देता हूँ। तो अगर आप वो फॉलो करना चाहते हो तो आप बेसिकली टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं Theta Gainers को। ओके, चलो अभी हम चल के थोड़ा चार्ट देखते हैं। ये क्या है, बैंक निफ्टी, नो निफ्टी का है हमारा। ओके, देखो ये निफ्टी है अपना। निफ्टी अभी देखो एक घंटे का चार्ट है ये, और मोस्टली निफ्टी ना फिफ्टीन थ्री हंड्रेड और अराउंड फोर्टीन सिक्स हंड्रेड इसके बीच में बहुत टाइम से घूमे जा रहा है, घूमे जा रहा है, घूमे जा रहा है। और यहाँ पे गैप अप्स गैप डाउन्स भी बहुत हो रहे हैं। अगर मैं नॉर्मल कैंडल्स लगा दूँ तो आपको गैप्स दिख जाएंगे। ये देखो gaps, gap ups, gap downs. ऐसे में प्रॉब्लम किसको आती है? ऐसे में प्रॉब्लम आती है ओवरनाइट अगर आपने कोई स्ट्रेटजी होल्ड कर रखी है या फिर ऑप्शन सेलिंग कर रखा है जिसमें आपका रिस्क अनडिफाइंड है और मे बी वो परफेक्टली हेज्ड नहीं है। अगर वो परफेक्टली हेज्ड नहीं है तो ऐसे में एक प्रॉब्लम जरूर आती है कि नोशनल लॉस दिख जाता है। हो सकता है कि आपकी स्ट्रेटजी मान लो फोर्टीन फाइव हंड्रेड तक सेफ हो एक्सपायरी डे के दिन, और हो सकता है ऊपर की तरफ फोर्टीन फिफ्टीन फाइव हंड्रेड तक सेफ हो, बट नोशनल लॉस, आप समझ रहे हो, आपने अगर कोई चीज़ बेची है या कोई स्ट्रैंगल बेचा है, कुछ भी बेचा है, तो आपने ये सेव कर लिया, ये सेव कर लिया, बट इसका मतलब ये नहीं कि ना मार्केट जब इसके बीच में यहाँ घूमेगा तो इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ लॉस नहीं दिखेगा आपको, तो ऑफकोर्स वो लॉस दिखेगा और वही होता है इन गैप्स वगैरह में। ठीक है, तो आज हम जो स्ट्रेटजी बेसिकली डिस्कस करने वाले हैं, उसका एडजस्टमेंट और उसको लॉस को कैसे कवर करना है, that is basically butterfly. ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको एक्सप्लेन करूं कि बट अब बहुत लोग कंफ्यूज जाते हैं कि butterfly और आयरन butterfly में क्या डिफरेंस है। ठीक है, ये दो हैं एक तरीके से, एक हो गई नॉर्मली butterfly, सिंपल butterfly, ठीक है, और एक हो गई आयरन butterfly, जिसको हम आयरन फ्लाई भी बोलते हैं सिंपली। दोनों का जो ग्राफ है, पे ऑफ ग्राफ, वो बिल्कुल ऐसा दिखता है, एक जैसा, सिमिलर। ये दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, बिल्कुल एक, एक जैसा दिखेगा आपको ऐसा ग्राफ। अब इन दोनों में फर्क क्या है पता है? इन दोनों में फर्क ये है कि जो butterfly है इसमें आप एक ही साइड की स्ट्राइक यूज करते हो। जैसे हमारे पास ऑप्शंस कितने होते हैं, कॉल और पुट। butterfly में आप या तो कॉल कॉल की butterfly बनाते हो या तो पुट पुट की, इसमें दोनों नहीं होते। आयरन butterfly में आप क्या करते हो, आप स्ट्रेडल में मिडल में एक कॉल बेचते हो और एक पुट बेचते हो। इसमें जो सेल होता है वो भी कॉल होता है और जो बाई होता है वो भी कॉल होता है। सिमिलरली जो सेल होता है वो भी पुट ही होता है और जो बाई होता है वो भी पुट होता है। मतलब इसमें या तो कॉल कॉल की butterfly होती है या तो पुट पुट की butterfly होती है, उसको हम butterfly बोलते हैं। आयरन butterfly में हम कॉल और पुट दोनों को बेचते हैं, then उसको दोनों साइड से हेज करते हैं। और butterfly में हेजिंग कैसी होती है, हम एक कॉल डबल सेल करते हैं, डबल रेशियो में बता रहा हूँ, डबल सेल करते हैं और उसको एक इधर से हेज और एक इधर से हेज करते हैं, तो टू बाई टू, दो सेल और दो हेज हो जाते हैं। सिमिलरली यहाँ पे क्या होता है, एक कॉल सेल होता है, एक पुट सेल होता है, एक इधर कॉल से हेज, एक इधर पुट से हेज। तो यहाँ पे दो अलग अलग सेल और दो अलग अलग हेज, यहाँ पे इकट्ठे दो सेल सेम, या तो कॉल या पुट। और सिमिलरली अगर कॉल सेल है तो कॉल की हेजिंग होती है, एक इक्वल इक्वल स्पेस दूर का कॉल और इधर भी नीचे की तरफ इक्वल स्पेस दूर का कॉल बाई कर लिया जाता है। ठीक है, अब चलो मैं इसको नॉर्मली आपको बना के दिखाता हूँ। जैसे हम गेट स्टार्टेड में गए, ये निफ्टी लिया हमने, निफ्टी क्या आप चलो बैंक निफ्टी में बना के दिखाते हैं, बहुत ही ईजी पड़ेगा। ये हमने लिया ऑप्शंस, ये ट्वेंटी फिफ्थ मार्च की एक्सपायरी है। चलो हम नियर एक्सपायरी बना के दिखाते हैं, नियर एक्सपायरी, क्योंकि देखो इस स्ट्रेटजी के कुछ रूल्स है। जैसे आयरन फ्लाई होता है, मैं अभी रूल्स बताता हूँ, पहले मैं आपको बना के दिखाता हूँ नॉर्मली कैसे। मार्केट कहाँ पे चल रही है, thirty four nine thirty seven पे, thirty four nine thirty seven future price चल रहा है। मैं इसको पैंतीस हज़ार मान लेता हूँ, ठीक है, पैंतीस हज़ार पे अगर मार्केट चल रही है, अगर आपको स्पॉट बनाना है स्पॉट पे कर लो आप चौंतीस आठ सौ पे। मार्केट में एक बार जाके देखो कि बैंक निफ्टी अभी चार्ट कैसा है उसका। बैंक निफ्टी का चार्ट एक तरीके से थोड़ा बहुत देखो मार्केट ऐसे जा रहा है, ठीक है, मार्केट ऊपर सस्टेन नहीं कर पा रहा है, तो मैं ये देख रहा हूँ कि मार्केट नीचे की तरफ को जा सकता है, ठीक है। तो चलो हम पुट साइड की एक butterfly बना के देखते हैं। ये रही, ऑप्शंस में गए एटीन्थ मार्च, पुट साइड में मार्केट कहाँ पे थर्टी फोर एट हंड्रेड पे। तो मैंने क्या किया, थर्टी फोर जो एट हंड्रेड है उसको डबल सेल किया, किसमें, पुट में डबल सेल कर दिया मैंने और इक्वल डिस्टेंस पे, equal distance up and down मैंने 35,000 का जो पी है उसको बाई मारा, कितना, एक लॉट। और सिमिलरली और 200 पॉइंट्स डाउन साइड भी मैंने सेम ही चीज किया, 34,600, उसका भी पी मैंने क्या किया, बाई मारा। तो कुछ इस टाइप का ग्राफ बनेगा। कैसा, इस टाइप का ग्राफ। इसमें क्या होगा कि आप यहाँ पे ये अज्यूम कर रहे हो कि कल जो मार्केट खुलेगी वो मार्केट साइडवेज टू फ्लैट खुलेगी और आप उसमें बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी नहीं देख रहे हो, आपको हाईएस्ट थीटा डीके चाहिए और आप ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते हो। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे कि रिस्क कितना है, मैक्स लॉस कितना है आपका, यहाँ पे मैक्स लॉस है आपका छह सौ रुपये। ये करने के बाद छह सौ रुपये मतलब आपकी जो मार्जिन लगा, अगर आप इसको टू इस टू वन में करते हो तो आपका मार्जिन कितना है, पैंतीस हजार रुपये टोटल, ठीक है। और इसमें टोटल लॉस आपका कितना है, छह सौ रुपये। तो एक चीज आप बिल्कुल गारंटीड मान लो कि मार्केट में अगर कल गैप डाउन गैप अप कुछ भी जो मर्जी हो जाए, आपको यहाँ पे कोई बहुत बड़ा लॉस नहीं दिखने वाला है, मतलब एमटीएम स्विंग नहीं होने वाला है। और सबसे बड़ी गलतियां जो हम करते हैं वो एमटीएम स्विंग की वजह से करते हैं। अगर आपको पता है कि आपका एमटीएम स्विंग में आपको हजार रुपए के ऊपर का लॉस दिखने ही नहीं वाला है तो आप गलती नहीं करोगे, आप गलत डिसीजंस कम लोगे। तो सिमिलरली अब देखो प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट 13% क्यों दिखा रहा है, बिकॉज इसकी रेंज छोटी होती है, रेंज छोटी होती है। आप देखो मार्केट कहाँ पे 34,800 पे, अगर ये thirty four, thirty five thousand और 34,600 के मिडिल में कहीं भी खुला या नियर द एक्सपायरी वहां पे कहीं भी हुआ तो आपको वन इस टू सिक्स, मतलब जहां एक जाएंगे उसका छह गुना का प्रॉफिट होता है यहाँ पे। और इसमें आपको प्रॉब्लम ज्यादा क्यों नहीं होती, क्योंकि इसको एडजस्ट करना बहुत आसान है। और इस ट्रेड को कभी भी आप जब भी butterfly बनाओ कभी भी उसको बिना बर्बाद हुए एडजस्ट नहीं करते हैं। बिना बर्बाद हुए एडजस्ट मतलब कि जब तक आपके ब्रेक इवन को क्रॉस ना कर जाए मार्केट, ब्रेक इवन पे पहुंच ना जाए, तब तक butterfly को एडजस्ट करना एक बेवकूफी होती है। जैसे कि वो ऑलरेडी एडजस्टेड है, अगर butterfly अगर मार्केट 200 पॉइंट नीचे, 200 पॉइंट बोल रहा हूँ, अगर 600 पॉइंट भी नीचे खुल गई ना तो आपको कोई ये लॉस नहीं देने वाला। आपको क्या लगता है ये जो आपका टोटल लॉस 600 भी है ना, ये क्या आपको डायरेक्ट 600 दिखा देगा? नहीं दिखा पाएगा वो, क्योंकि उसको जो नोशनली उसको जो अभी एक्सपायरी में डे बाकी है वो दो हैं, वो एक्सपायरी डे का लॉस है मैक्स लॉस। तो आपको नोशनली हो सकता है कभी ये 600 की जगह 800 1000 भी दिखा दे, और हो सकता है ये 600 भी कभी ना दिखाए। ओके, अब जो प्रॉफिट है वो भी मैक्स है, और मैक्स प्रॉफिट कब है, 43,000, वो भी एक्सपायरी के दिन। ओके, तो ये स्ट्रेटजी पहली बात बहुत ज्यादा यूज की जाती है, किसके, कौन यूज करता है इन्हें, ये बहुत ज्यादा यूज की जाती है डेस्क पे, जहां पे लोग हेजिंग के साथ ट्रेडिंग करते हैं और जहां पे हाई कैपिटल यूज होता है, जहां पे हाई कैपिटल यूज होता है वहां पे वो लोग ऐसे ट्रेड्स को ट्रेडिंग करते हैं जहां पे रिस्क बहुत कम हो और रिवॉर्ड बहुत ज्यादा हो, वहां पे रिस्क लिया ही नहीं जाता है। जितना कम रिस्क होगा उतना वो लोग वहां पे बेटर ट्रेडिंग समझते हैं, और उस जगह पे butterfly बहुत यूज होती है। कई सारे ट्रेडर होते हैं जो बड़े-बड़े क्वांटिटीज में ट्रेड करते हैं, वो लोग Butterfly को बहुत यूज करते हैं, क्योंकि वो अगर ओवरनाइट में वेडनेसडे को butterfly बनाएंगे तो और थर्सडे को अगर गलती से भी फ्लैट खुल गया तो उनको उनके रिस्क की जगह बहुत ज़्यादा R R ratio, risk reward ratio बहुत ज़्यादा होता है और उनको जो नॉर्मली प्रॉफिट मिलने वाला था एक स्ट्रेटजी बनाने के बाद वो इसमें आराम से मिल जाता है। अब देखो आप लोग बोलोगे कि सर इसका तो जो हिट रेशियो वो तेरह परसेंट ही है, ये तो तेरह परसेंट ही सक्सेसफुल होगी, और जो इसकी रेंज है वो भी बैंक निफ्टी में दो सौ तीन सौ पॉइंट ऊपर है, दो सौ तीन सौ पॉइंट नीचे, इतना तो बैंक निफ्टी के लिए बिल्कुल हलवे के बराबर है। करेक्ट बात है, इसमें कोई गलत ही नहीं है, सही बात है। बैंक निफ्टी तो आराम से ऊपर नीचे इतना हो सकती है, तो मतलब आपको ये प्रॉफिट कभी नहीं होने वाला है। ये सच बात है, आपको परफेक्ट ये पूरा प्रॉफिट कभी हो भी नहीं सकता, क्योंकि आपको इस पॉइंट पे पहुंचना पड़ेगा, बिल्कुल मिडिल में मार्केट को क्लोज होना पड़ेगा, करेक्ट। बट अब मुझे एक बात बताओ कि अगर ये स्ट्रेटजी फेल हो गई, अगर स्ट्रेटजी फेल भी हो गई तो क्या हो जाएगा, आपको लॉस हो रहा होगा हजार रुपए का, बट बट आप क्लियर हो चुके होगे ट्रेंड के हिसाब से। जैसे कि अगर मैं कोई butterfly बनाऊंगा तो मैं क्या करूंगा, बैंक निफ्टी को भी देखूंगा। जैसे कि अब मान लो बैंक निफ्टी में आपने देख रहे हो कि बैंक निफ्टी यहाँ पे इस एरिया को क्रॉस नहीं कर पा रही है बहुत टाइम से, ये जो एरिया है थर्टी सिक्स थ्री नाइनटी वन, इसको क्रॉस नहीं कर पा रही है बहुत टाइम से, बट मैंने butterfly बनाई और मार्केट ऐसे जाके ये एरिया को ऐसे क्रॉस कर गई डायरेक्टली। मैंने butterfly बनाई और उसके बाद मार्केट इसको ऐसे क्रॉस कर गई और इसके ऊपर सस्टेन कर गई, मतलब मार्केट फाइनली अपनी रेंज बाउंड मार्केट से ऊपर निकल गई। तो इसका मतलब मार्केट कहाँ ट्रेड कर रही होगी, यहाँ कहीं इस एरिया में, मतलब मैं अपने butterfly के लॉस एरिया में आ गया हूं। तो is there any problem, अगर मुझे ये छह सौ रुपए कवर करने पड़े तो क्या मैं कोई दूर का यहाँ का पुट बेच के वो कवर नहीं कर सकता हूँ? मैं इस ट्रेड को ऐसे ही पड़ा रहने दूं? जब मुझे पता है कि मेरा लॉस छह सौ सात सौ रुपए का ही है, छह सौ सात सौ रुपए बैंक निफ्टी के एक लॉट में से कवर करने में आपको नौ पॉइंट या दस पॉइंट चाहिए होते हैं, नौ दस पॉइंट नहीं सॉरी थर्टी पॉइंट्स, पच्चीस लॉट के हिसाब से ना ढाई सौ और हाँ ये कुछ तीस पॉइंट चाहिए होते हैं। तीस रुपए का प्रीमियम नहीं मिलेगा आपको बैंक निफ्टी में पुट साइड में कहीं दूर सेफली, कोई बहुत टफ बात है ये, I don't think so ये बहुत टफ बात है। अगर ये टू इस टू वन में ट्रेड की गई है, आराम से आप अगर ब्रेकआउट हो गया है तो आराम से आप एक्स्ट्रा पुट बेच सकते हो, अगर नहीं हुआ है तो उसको वेट करो, ब्रेकआउट होने दो, अगर नहीं हुआ है तो वो यहीं कहीं झूम के फिर से यहीं पे आएगा और हो सकता है आपको हाई रिस्क रिवॉर्ड में आपको वो ट्रेड मिल जाए। अब मुझे बताओ, अगर आप इसको नॉर्मली भी ट्रेड करते हो और आपका एक बार, दो बार, तीन बार ऐसे हिट हुआ और एक बार प्रॉफिट हिट हो गया तो ये डबल के हिसाब से कवर कर लेगा। तो ये ट्रेड किनके लिए है? ये ट्रेड उनके लिए है जो लोग overnight gap up, gap downs, black swan event, ये वो फलाना ढिमका, इन सबसे बहुत डरते हैं। ये ट्रेड butterfly आप बहुत आराम से ट्रेड कर सकते हैं। अब देखो मैं इसका एडजस्टमेंट बताऊं, इसका एडजस्टमेंट इतना आसान होता है ना। अब देखो आपने ये ट्रेड वेडनेसडे को बनाई, करेक्ट बात है, वेडनेसडे को बनाई और आपको इस ट्रेड को कब तक टच नहीं करना है, जब तक मार्केट आपके ब्रेक इवन के आगे ना निकल जाए। मतलब अगर मार्केट ऊपर थर्टी फाइव को क्रॉस कर गई, तभी आपको क्या करना है, आप जहां पे आपका ब्रेक इवन है उससे जस्ट 100 पॉइंट ऊपर नया आयरन Butterfly बनाओगे। सॉरी आयरन Butterfly नहीं, नॉर्मल Butterfly 100 पॉइंट ऊपर। अगर बैंक निफ्टी में हो 50 पॉइंट का गैप रख के निफ्टी में। तो अगर मुझे यहाँ पे बनानी पड़ जाए तो मैं क्या करूंगा, मैं सिमिलरली कहाँ पे 35,000 पे सेम Butterfly बनाऊंगा। तो इसका मतलब है अब ये छोड़ के मैं 35,000 वाले को बेचूंगा। देखो मैं दिखाता हूँ, अब मैं क्या करूंगा, अब मैं जाके 18 मार्च में मार्केट ऊपर खुल गई है, मार्केट मेरे ब्रेक इवन को क्रॉस कर गई है और जस्ट 100 पॉइंट ऊपर मतलब 35,000 पे मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे मैंने पुट को सेल किया, कितना, 2 लॉट पी को मैंने सेल किए और उससे सिमिलरली 35,000 किया है तो 35,002 का जो पुट है उसको मैंने क्या किया, बाई किया एक लॉट, और 34,800 को भी मैंने बाई किया एक लॉट। अब ऑप्शन चेन बैक कर दी। अब देखो ये कैसा बन गया है। आपने अब क्या किया, आपने अपनी रेंज 200 पॉइंट और बढ़ा दी। अब रिस्क आपका हो गया डबल, रिस्क कैसा हो गया, डबल और प्रॉफिट हाफ। बट आपने और मोहलत ले ली मार्केट से, क्या कि चल और 200 पॉइंट सही। अब देखो इसमें करना क्या चाहिए, मोस्ट ऑफ द टाइम आपको ट्राई करना चाहिए कि आपकी जो स्ट्राइक्स हैं वो ओवरलैप ना हो। स्ट्राइक ओवरलैप होने की वजह से क्या हुआ, देखो ये ऐसा फ्लैट बन गया। ओवरलैप कहाँ स्ट्राइक हुई है, 34,800। आपने 34,800 ही पहले सेल कर रखा था, आप उसकी स्ट्राइक ओवरलैप हो गई है। तो जब ओवरलैप हो रही हो तो 200 की जगह ट्राई करो कि आप 300 का या 100 का गैप रख लो। तो अगर आप 300 का भी गैप रखोगे तो कोई इतना फर्क नहीं पड़ने वाला है। उसकी जगह पे क्या होगा, प्रॉफिट इंक्रीज हो जाएगा और लॉस थोड़ा और डिक्रीज हो जाएगा। तो मैं क्या करूंगा, इसकी जगह पे 300 पॉइंट का गैप रख लो, ये लो 35,300 के कॉल को, ये रहा पुट को, ये मैंने किया बाई, और इस तरफ भी 34,700 कर दो, क्योंकि स्ट्राइक ओवरलैप हो रही है आपकी पुरानी वाली आयरन फ्लाई से, आई मीन Butterfly से, तो आप उसको ऐसा बना दो। तो इसमें भी देखो आपकी रेंज इंक्रीज हो जाती है और आपका 2000 का लॉस और प्रॉफिट भी 2000 रुपये बढ़ गया। बट यहाँ पे अच्छी बात क्या हो जाती है कि आपके पास एक रेंज एक्स्ट्रा होती है। तो आपने किया क्या, यहाँ पे अपना जो लॉस है उसको अभी भी कंट्रोल में रखा है और आप अभी भी मार्केट में बने हुए हो। पहले क्या हो रहा था, आपकी Butterfly के आगे निकल गया है मार्केट, मतलब आपके अब प्रॉफिट होने के चांसेस बिल्कुल ना के बराबर हो गए हैं अगर मार्केट ऊपर की तरफ निकल गया। बट यहाँ पे आपने क्या किया, आपने और 200 पॉइंट की रेंज खुद के लिए बनाई, करेक्ट। उसके बाद आप अब देखो दिन कौन सा चल रहा है, आपने वेडनेसडे, ये आज कौन सा दिन है, ट्यूसडे के 3 पीएम हो रहे हैं। कल मान लो आपने अगर सुबह बनाई तो आप हमेशा 200-200 पॉइंट मार्केट को दे रहे हो और नियर द एक्सपायरी हो, आपको बस एक डेढ़ घंटा चाहिए कि मार्केट वहां पे टिक जाए आपके एरिया में और आपका काम हो जाएगा।
सेम चीज मैं अगर आपको निफ्टी में दिखाऊंगा तब भी आराम से बन जाएगी। बट एक चीज आप याद रखना, जब भी आप, जब भी कभी भी ऑप्शंस में butterfly बना रहे होगे तो आपका जो रिस्क रिवॉर्ड है वो दूर की एक्सपायरीज में ज़्यादा होता है। जैसे देखो मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, मार्केट कहाँ पे है, forty nine hundred ten, forty nine hundred का पी लिया मैंने, ये किया मैंने सेल दो, फिफ्टीन थाउजेंड का पी मैंने बाई किया एक, और सिमिलरली फोर्टीन एट हंड्रेड का पी बाई किया एक। देखो ये रहा यहाँ पे। अभी देखो ये क्या दिखा रहा है कि आपकी रेंज कितना है, फोर्टीन नाइन एट्टी वन, सौ पॉइंट ऊपर और अराउंड सौ पॉइंट नीचे। रेशियो क्या है, max risk reward ratio one is to four. यहाँ पे आपके हाईएस्ट चौदह सौ रुपये जाएंगे एक्सपायरी के दिन और छः हज़ार रुपये आएंगे, एंड रेंज ऊपर नीचे सौ सौ पॉइंट है। ओके, अब अगर मैंने निफ्टी का चार्ट खोला, ये रही निफ्टी, मुझे साफ साफ दिख रहा है कि निफ्टी यहाँ पे फंसे जा रही है, ये एरिया और एक तरीके से मान लो ये एरिया, इन दोनों में फंसी हुई है निफ्टी। और अगर ये यहाँ पे फंसी हुई है तो ये जो ट्रेड मैं अभी बना रहा हूँ आयरन butterfly की, अगर यही ट्रेड आप 18 मार्च की जगह 25 मार्च में बनाओगे तो आप देखोगे कि आपका जो मैक्स लॉस है और रिस्क रिवॉर्ड है वो एक अलग ही डिफरेंट लेवल पे होगा। जैसे कि ये मैंने इसको हटाया और मैं 25 मार्च में जाऊँ सिमिलरली, और मैं 4900 का जो पी है उसको मैंने किया सेल डबल लॉट्स। सिमिलरली मैं गया 15,000 पे, सॉरी 15,000 मैंने बाई किया एक लॉट और 14,800 का पी एक लॉट। अब आप देखोगे ये ट्रेड में इसमें और उसमें कितना डिफरेंस है। यहाँ पे भी आपको लगभग 100 पॉइंट ऊपर मिल रहे हैं, 100 पॉइंट नीचे मिल रहे हैं, बट रिस्क रिवॉर्ड जमीन आसमान का फर्क है, जमीन आसमान का फर्क है, क्योंकि यहाँ पे सारा खेल प्रीमियम का है। अगर आप हायर प्रीमियम कवर कर पा रहे हो जल्दी तो आपका रिस्क रिवॉर्ड भी उतना ही लो हो जाता है और मार्केट आपको खेलने का टाइम देता है। अब यहाँ पे अगर मार्केट गैप अप हो, गैप डाउन हो, जिए मरे, आपको यहाँ पे बड़ा लॉस नहीं दिख सकता, और बड़ा लॉस नहीं दिख सकता that means आप मार्केट को नाप सकते हो। अब मैं क्या करूंगा, इसको यहीं घूमने दो, जब तक एक क्लियर ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन नहीं दे देगी तब तक मैं इस ट्रेड को टच ही नहीं करूंगा। मुझे पता है मुझे लॉस ही नहीं होने वाला। जब ये ब्रेक डाउन या ब्रेकआउट दे दे, जैसे मान लो यहाँ से ब्रेक डाउन दे दिया, मार्केट नीचे को ब्रेक कर गई, मैं क्या करूंगा, मैं जाके सीधे यहाँ पे जो अपना सेलिंग है पी वाला उसको स्लोली स्लोली इंक्रीज करने लगूंगा। 4900 के बाद 14800 को बेचने लगूंगा, या फिर 15,000 का पी बेचना स्टार्ट कर दूंगा। करेक्ट बात समझ में आई? ऊपर से दूर से अगर ये ब्रेक हुआ है मतलब मार्केट 14,900 चला गया है, तो अब मैं क्या करूंगा, चौदह छह सौ चला गया है, अगर इसको ब्रेक कर गया डाउन साइड में मार्केट, तो that means market चौदह छह सौ के नीचे चला गया है। 7 दिन है ना आपके पास, अभी 25 मार्च की एक्सपायरी भी बनाया ना आपने ये।
तो अगर वो यहाँ से ब्रेक कर गया तो मैं आप क्या करूँगा, अभी आप क्या बेच रहे थे चौदह नौ सौ, तो आयरन इसको फ्लाई को यहीं बना रहने दो, आप एक्स्ट्रा पी बेचते चले जाओ, एक्स्ट्रा पी बेच दो, जैसे चौदह आठ सौ बेचो, फिर चौदह नौ सौ का एक और बेच दो। करेक्ट, बात समझ में आ रही है? अगर डायरेक्टली ऐसा नेकेड ना बेचना हो तो रेशियो में बेचो। आप क्या करो, इसकी जगह इसको ऐसे ही बना रहने दो और नया बेच दो। अदरवाइज आपको अगर मार्केट को फॉलो करना है और नियर द एक्सपायरी बना रहे हो तो आप क्या करोगे, आप सिमिलरली मार्केट जब यहाँ पे आ जाए आप ट्राई करो कि उसमें एक और butterfly बना दो। जैसे कि अगर मुझे बनानी पड़ी और मार्केट मूव कर गया तो मैं कहाँ पे बनाऊंगा, ब्रेक इवन के जस्ट पचास पॉइंट पहले। जैसे ये फोर्टीन एट हंड्रेड है, मैं फोर्टीन सेवन फिफ्टी पे बनाऊंगा। तो लेट्स डू इट, और आपको मैं वो भी दिखा दूं, फोर्टीन सेवन फिफ्टी ये रहा देखो, फोर्टीन सेवन फिफ्टी ये किया मैंने sell, double lots seven fifty sell किया मैंने, सिक्स फिफ्टी बाई किया एक लॉट, और मैंने एट फिफ्टी बाई किया एक lot. It will look like this. आपने क्या किया, जहां पे आपकी रेंज एट हंड्रेड थी फोर्टीन एट हंड्रेड, आपने यहाँ पे रेंज कैसी कर दी फोर्टीन सिक्स हंड्रेड। आपने दो सौ पॉइंट और खींच लिए मार्केट से और आपने दो पिरामिड बना दिए यहाँ पे, दो पिरामिड। देखो ये सारी चीज़ जब आप रियल टाइम मार्केट में कर रहे होगे तो इतनी आसान नहीं होती है, वहाँ पे आपको बहुत आराम से सोचना पड़ता है। तो एक चीज़ मैं आपको बहुत अच्छे से बता दूं, इसका रिस्क रिवॉर्ड बहुत अच्छा है और आपको कभी भी ऐसा फील नहीं होगा कि घुटन वाली महसूस नहीं होगी, आप प्रेशराइज्ड डिसीजन कभी नहीं लोगे इसमें। बट एक चीज़ याद रखना, मैं आपको इसको थोड़े रूल्स बता दूं। इसके रूल्स बहुत आसान है, बट आप कभी भी कभी भी अगर आपने एक आई मीन butterfly बनाई है, जब तक मार्केट यहाँ ना आ जाए, या फिर देखो बहुत बेस्ट ऑप्शन होता है कि आप जब butterfly बनाओ तो ट्राई करो कि आप रेंज बाउंड मार्केट की जो रेंज है अप एंड डाउन वाली, वहां पे उसका ब्रेक इवन अगर अगर आप रख पाओ, बहुत इतना आसान नहीं है हर बार, बट अगर आप रख पाओ तो ट्राई करो उसको रखने का। क्या होगा, अगर आप गैप बढ़ा दोगे फ्लाई का तो वो रेंज पे पहुंच सकते हो आप। तो जब तक वो रेंज ब्रेक ना हो जाए तब तक आपको नई butterfly नहीं बनानी है, ठीक है, जब तक रेंज ब्रेक ना हो जाए। जैसे ही रेंज ब्रेक हो जाए और आपको दिखे कि हाँ ब्रेकआउट हो गया है, मार्केट निकल गया अपनी जगह से, तो आप इस butterfly को यहीं रहने दो। ये जो सो छोटा सा लॉस था नीचे इसका, ये वाला पार्ट, उसको आप क्या कर सकते हो, मार्केट इधर से इधर निकल गया है, यहाँ आ गया है। अब आप ट्राई करोगे ट्रैप करने का मार्केट को अपने इस बड़े पिरामिड के बीच में कि मार्केट यहाँ कहीं आज के एक्सपायर हो जाए। ये हुआ, आपको इसको मिलने के चांसेज हैं। ये जो नीचे का लॉस था जो आपको यहाँ हो रहा था, यहाँ पे आप एक्स्ट्रा पी बेच दो, और वो जो लॉस लॉस है उसको ही कवर करने का ट्राई करो। जस्ट इमेजिन अगर आपको यहाँ पे हज़ार रुपए का लॉस हो रहा है इस एरिया में, हज़ार रुपए का पहली वाली फ्लाई में अगर हज़ार का लॉस है, अगर मार्केट क्रॉस कर गया तो आप क्या करो, वो हज़ार को डिवाइड करो किससे, 75 से, एक लॉट से। आपको कितने पॉइंट्स चाहिए, आपको अराउंड कितना 12 पॉइंट्स, 13 पॉइंट्स की जरूरत है। आप 13 रुपीज का एक पी बेच दो to cover this fly loss, total loss, और बाकी अगला इसके भरोसे छोड़ दो। अगर इसको भी मार्केट क्रॉस कर जाए इसके आगे तो आप टिल थर्ड फ्लाई तक बना सकते हो, क्योंकि जैसे जैसे आप फ्लाई बनाते जाओगे आपका जो लॉस है वो डबल ट्रिपल होता जाता है। जैसे अगर मान लो पहले आपका हाईएस्ट लॉस 1000 था तो टिल थर्ड फ्लाई आपका वो 3000 पहुंच जाएगा और स्लोली स्लोली आपका जो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट था वो कम होने लगता है। तो अगर आपने पहली फ्लाई बनाई, आपका रिस्क रिवॉर्ड था कितना, वन इस टू फाइव, तो अगली फ्लाई में पक्का आपका रिस्क रिवॉर्ड वन इस टू थ्री बचेगा एंड वन इस टू थ्री, और सबसे आखिरी वाली में may be one is to two only. ये चीज़ आप याद रखना। तो जैसे जैसे आप फ्लाई जोड़ते चले जाओगे वैसे वैसे आपके प्रॉफिट कम होता जाएगा और आपका जो एस, अ, स्टॉप है बहुत हाईएस्ट लॉस वो थोड़ा थोड़ा बढ़ने लगेगा। तो ट्राई करो जब मार्केट ऐसे भागता चला जा रहा हो तो ये जो इधर के लॉसेस हैं उनको कवर करते जाओ बाई सेलिंग पी या फिर उसके अपोजिट बाई सेलिंग कॉल्स। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, आपको अगर याद हो रिसेंटली, ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से उसको सुनो। अगर आपको रिसेंटली याद हो, मैंने एक आयरन Butterfly बनाया था, किसमें, बैंक निफ्टी में, अभी कुछ दिन पहले की बात है। तो वो थी छत्तीस हजार पे, मैंने थर्टी सिक्स थाउजेंड पे बनाई थी, ये देखो, ठीक है, मैंने तो क्लोज कर दी थी उसको बहुत टाइम पहले ही। थर्टी सिक्स थाउजेंड पे बनाई थी मैंने ये, कब की, 25 मार्च की। देखो ये देखो ये क्या है, मैंने छत्तीस हजार का कॉल बेचा था, छत्तीस हजार का पी बेचा था, दोनों सिमिलरली बेचे थे। उसके बाद मैंने थर्टी फोर फाइव हंड्रेड का पिट बाई किया था, थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड का कॉल बाई किया था, बिल्कुल सिमिलर ऐसी एक फ्लाई बनाई थी। उसके बाद मार्केट आप देखो क्या हुआ, थर्टी सिक्स थाउजेंड से, मैं इसको हटा देता हूँ, मैं एग्जाम्पल बता रहा हूँ, उसको ध्यान से सुनो। मार्केट अभी कहाँ है, चौंतीस आठ सौ पे है मार्केट, चौंतीस आठ सौ पे। मैंने जब फ्लाई बनाई, पता है कब बनाई, यहाँ पे बनाई थी मैंने फ्लाई, इस यहाँ पे मार्केट गैप अप हुआ, कोई लॉस नहीं था। उसके बाद मार्केट गिरने लगा, यहाँ पे वो प्रॉफिट में आई। इसके बाद जब मार्केट गिर के इस एरिया में गया ना, और मार्केट ने ये वाला जो सपोर्ट है इसको तोड़ा, मैंने क्या किया, मैं गया और मैंने एक कॉल बेचा, कितने का, कहाँ का है कॉल देखो, thirty seven two hundred, thirty seven two hundred कितनी दूर है, मार्केट कहाँ आ गया है, मार्केट आ गया है thirty four nine hundred, thirty four nine hundred, मतलब मार्केट ढाई हजार पॉइंट दूर है मेरे एक्स्ट्रा कॉल सेलिंग से। ये कॉल सेल मैंने क्यों किया 279 पॉइंट्स का, क्योंकि मुझे क्या चाहिए था, मेरे इसका जो टोटल लॉस है, टोटल लॉस यहाँ पे पंद्रह हजार है, मैंने 279 प्राइस को बेचा, कितना, 25 क्वांटिटी, इससे मुझे सात हजार रुपये एक्स्ट्रा मिलेंगे। मतलब जो मेरा हाईएस्ट लॉस था उसको मैं सात हजार रुपये कम कर पाया। मार्केट और गिरेगा, मैं इसको और पास में थोड़ा जाके सेल करूंगा। अभी देखो मार्केट कहाँ आ गया, थर्टी फोर एट हंड्रेड। अगर मार्केट यहाँ से फिर ड्रॉप करता तो, तो मैं क्या करता, और पी बेचता, देखो इसमें ऐड करके देख लो, कॉल बेचता सॉरी, अगर आप जाओगे और मैं थोड़ा और पास आके थर्टी सिक्स एट हंड्रेड का कॉल बेच देता, बैंक निफ्टी ऑप्शन thirty six eight hundred, thirty six eight hundred का कॉल, सॉरी, एक तो ये ऑप्स्ट्रा बेचारा रिफ्रेश भी नहीं करने देता, ठीक है चलो दैट इज फाइन। अगर मैं यहाँ पे अभी मेरे पास कितना है, मेरे पास यहाँ पे मैक्स लॉस इस साइड है, अगर मार्केट पलटी तो फिर से मेरे हाईएस्ट प्रॉफिट जोन में आ जाएगी और मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट मार्केट अगर यहाँ से नीचे को गई तो मैं और कॉल बेच के ये जो लॉस है, जो हाईएस्ट लॉस, इसको कवर करने का ट्राई करूंगा कैसे भी। अब देखो मैंने आयरन Butterfly कहाँ बनाई थी, छत्तीस हजार पे, करेक्ट है। मार्केट वहां से कितनी दूर है, वहां से ग्यारह सौ पॉइंट गिर गया है मार्केट, बट फिर भी कुछ फायदा नहीं हुआ क्योंकि देखो मार्केट इतना गिरने के बाद भी ये प्रॉफिट में है। क्यों? क्योंकि जो फ्लाइज होती हैं या फिर स्ट्रेडल होते हैं या फिर Butterfly, आयरन Butterfly, इनको जब आप बेचते हो तो इनका मिडिल का स्ट्रेडल होता है, आपके पास एक हाई प्रीमियम होती है टू कलेक्ट, तो फ्लक्चुएशन, एमटीएम फ्लक्चुएशन इतना ज़्यादा हाई नहीं होता है, इसीलिए आपको इनमें कभी भी ज़्यादा लॉस देखने को नहीं मिलता है और ये बहुत ही ईजिली मैनेजेबल होती हैं। अब बताओ इसमें मैंने ऐसा क्या एडजस्टमेंट कर दिया जो जादुई था? कोई जादुई एडजस्टमेंट नहीं था। मुझे जो यहाँ पे लेफ्ट साइड में बहुत बड़ा लॉस दिख रहा था उसको कम करने के लिए मैंने दूर से कॉल बेच दिया है और slowly slowly near the expiry में और नज़दीक जाता चला जाऊंगा, और अगर ये फेल भी हो गई तो मैं इस लॉस को कवर करने का ट्राई करूंगा, ना कि इस हाईएस्ट प्रॉफिट को, क्योंकि आपका ट्रेड, आपका व्यू फेल हो चुका है और अगर वो फेल हो चुका है तो आप उसमें लॉस ना लो, वही बहुत बड़ी बात होती है। तो सिमिलरली यही चीज़ मैं आपको यहाँ सिखाना चाहता हूँ कि अगर कभी भी बटरफ्लाइज फेल हो जाए, सक्सेसफुल हो तो, तो बहुत अच्छी बात है, बट अगर फेल हो जाए तो ये जो एरिया का लॉस है वो आप अदर साइड से सेलिंग करके कवर कर सकते हो, एंड that is basically बहुत ही ईजी टास्क है। अगर मुझे यहाँ पे पंद्रह हज़ार का लॉस दिख रहा है, मुझे कुछ नहीं करना है, मुझे इसी को अगर मैंने दो लॉट बेच दिए ये पंद्रह हज़ार कवर हो जाएंगे and that's it. Okay, so I think ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो गया होगा जो मैंने आपको समझाया, बट अगर आप इसको प्रैक्टिस करोगे तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। और ट्राई करो कि नियर द एक्सपायरी ट्रेडिंग करो, जब भी Butterfly ट्रेडिंग करो ट्राई करो कि ट्यूसडे इवनिंग, ट्यूसडे इवनिंग को डालो, ठीक है, जब भी, भी Butterfly वगैरह डालो, क्योंकि क्या होता है वेडनेसडे का एंड पार्ट थोड़ा वॉलेटाइल हो जाता है और वहाँ पे अगर वो वॉलेटाइल होता है ना तो फिर Butterfly में कोई खास प्रॉफिट नहीं होता है। ट्राई करो ट्यूसडे के दिन डालो और वेडनेसडे को कुछ टाइम एक बजे तक बुक कर सकते हो तो ठीक है, अगर वेडनेसडे में भी कुछ नहीं हुआ तो थर्सडे को मॉर्निंग में बुक कर लेना, तब भी काम हो जाएगा। और आप जितना पहले बनाओगे रिस्क रिवार्ड उतना अच्छा होगा और उतना ही कम आपको उसमें लॉस कवर करना पड़ेगा, then that will be a successful trade.
ओके, बट वीकली में ही करो अभी स्टार्टिंग में, बिल्कुल मंथली मंथली में फ्लाइज मत बनाओ और बिल्कुल नियर द एक्सपायरी करना तो आपके लिए बेहतर होगा। ओके, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप Theta Gainers को YouTube पे सब्सक्राइब कर सकते हो आराम से, और टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हो Theta Gainers को। आपको बस सर्च करना है थीटा गेनर अपने टेलीग्राम ऐप पे, और बावन हज़ार लगभग फिफ्टी टू थाउजेंड मेंबर्स हैं, वही अपना channel है, बाकी सारे फेक है। ओके, तो चलिए अभी हम मिलते हैं अगले वीडियो में। इसको मैं एक बार आपको ट्रेड करके दिखाऊंगा, जो मैंने अभी आपको बताया है butterfly क्या होती है, इसको मैं ट्रेड करके दिखाऊंगा कल। मैं कल डालूंगा butterfly और उसको एडजस्ट करके कैसे क्या उससे बराबर सही टाइम पे निकलते हैं ये भी करके दिखा दूंगा लाइव मार्केट में। उसके लिए टेलीग्राम पे ज्वाइन करो Theta Gainers को, और वहीं पे आपको इसका लाइव डेमो भी मिल जाएगा। मैं ट्रेड डालूंगा, मार्केट में कुछ गड़बड़ हुई उसको संभालूंगा भी, प्रॉफिट बुक भी करूंगा, तीनों चीज़ आपको आराम से यहाँ पे मिल जाएंगी। तो कल मैं ट्रेड डालूंगा butterfly, हो सकेगा तो मैं बैंक निफ्टी में डालूंगा क्योंकि वहाँ पे प्रीमियम अच्छी होंगी और ज़्यादा बेटर रिस्क रिवार्ड मिलेगा टू एक्सप्लेन। ओके, तो चलिए, thank you all, bye bye.